Hello दोस्तों, वेलकम माय चैनल. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एस के एस के टी के कैंडिडेट के लिए जो कैंडिडेट हेलो दोस्तों, वेलकम माय चैनल. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एस के टी कैंडिडेट के लिए जो कि फिजिकल देके आए हैं, आज मेडिकल के लिए लिस्ट आउट कर दी गई है। तो सभी कैंडिडेट अपने इसमें नाम देख सकते हैं कि किस कैंडिडेट का फाइनल सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। उसके बाद वो किस डेट को अपना मेडिकल देने जा सकते हैं और जो कैंडिडेट रिटन एग्जाम में भी शामिल हुए थे वो भी देख सकते हैं कि उनने अपने कितने मार्क्स ऑब्टेन किए थे और कितने से वो रह गए हैं इस भर्ती के लिए, ठीक है। तो सभी कैंडिडेट के लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलो स्टार्ट करते हैं, देखेंगे। सबसे पहले बात करेंगे एडवर्टाइजमेंट नंबर की, जो जो कि जीरो टू दो दो हज़ार बाईस की भर्ती थी, जिसमें टोटल वैकेंसी चार सौ नब्बे थी। और ट्रेड आप, आपको जैसा कि पता है S K T store keeper technical के लिए था, ठीक है, जिसमें सभी कैटेगरी के लिए वैकेंसी थी। और इसका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट जो था तीन जुलाई से छः जुलाई तक चला हुआ था। जैसा कि आप लोगों को पता है, अभी आज सात तारीख है, एक दिन बाद ही उन लोगों ने आप लोगों के मेडिकल की लिस्ट आउट कर दी गई है, ठीक है। अब यहाँ पे देख लेंगे, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट की बात करें वो पॉइंट ये है कि जो कैंडिडेट एग्ज़ाम पीईटी में पास पास हुए हैं उनको उनने 19 जुलाई को बुलाया है, ठीक है। 19 जुलाई को आपको वहाँ रिपोर्ट कर देनी है, ठीक है। यहाँ पे लिखा है the candidate passed in PET based on written examination marks have been provisionally selected for further primary medical examination 19 July 2023 onward. Okay, 19 जुलाई से आपका मेडिकल स्टार्ट होना है, तो आप लोगों को, ठीक है। फिर थर्ड पॉइंट में दिखा है कि जो ये परसेंटेज, ये मेरिट बनी हुई है, वो आपकी जो सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनकी मेरिट रिटन बेस पर ही बनी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लेंगे। अब बात करेंगे हम यहाँ पर मेरिट की। जैसा कि आप लोगों को मैंने बताया था, मोस्टली कितना कितना मेरिट जा सकता है। यूआर का चार नंबर बोला था मैंने कि पाँच नंबर से ज़्यादा नहीं बढ़ सकता है, ठीक है। एससी की यहाँ पे छः नंबर बढ़ा हुआ है, जो कि मैंने बताया था छियासठ से ज़्यादा नहीं जा सकता है, ठीक है। पैंसठ छियासठ एक अनुमान लगा रहा था। और एसटी की एक नंबर बढ़ा हुआ है, इसमें सिक्सटी टू परसेंट पे गई है। ओबीसी की सिक्सटी नाइन गई है, ईडब्ल्यूएस की सिक्सटी सिक्स गई है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख लेंगे अपने। अब यहाँ पे एक पॉइंट और है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ पे बताया गया provisionally selected candidate expect BRO personnel who have applied for reappointment are hereby advised to report at Tank Gate BRO school centre और for primary medical examination on date mention against each candidate at nine hour. ठीक है, इसमें बताया गया है कि आप लोगों को रिपोर्ट करना है टैंक गेट पर, जैसा कि प्राइमरी मेडिकल एग्जामिनेशन को किस डेट में, जो डेट आपके एडमिट कार्ड में मेंशन होगी उस डेट में आपको 9 बजे रिपोर्ट करना होगा। ठीक है, आप लोगों के एडमिट कार्ड भेज दिए गए हैं, वहाँ से निकाल दिए जाएंगे, आज नहीं तो कल से आपके आना शुरू हो जाएंगे। ठीक है, वहाँ से निकाल दिए जाएंगे, स्पीड पोस्ट होती है तो 2-3 दिन में आप लोगों के पास तक पहुँच जाएगा, क्योंकि उन लोगों ने ज़्यादा टाइम दिया नहीं। 19 जुलाई को आप लोगों को वहाँ बुलाया है। ठीक है, 19 जुलाई से स्टार्ट होंगे, यानी कि ये मेडिकल काफ़ी लंबे समय तक चलने वाला है, क्योंकि 25-25 कैंडिडेटों के मेडिकल लिए जाएंगे। ठीक है, तो आप लोगों के जो एडमिट कार्ड आएंगे उसमें आपका डेट वाइज मेंशन होगा, किस डेट को आपको जाना है। ठीक है, अब यहाँ पे बात करेंगे पॉइंट नंबर 5 है, जो कि इम्पोर्टेंट पॉइंट है, जो सभी कैंडिडेट हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो ध्यान से देख लें और ध्यान से इसे समझ लें। क्या है इसमें, जो सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं वो मेडिकल के टाइम एब्सेंट नहीं हो, अगर एब्सेंट हो भी जाते हैं किसी कारण तो आपको आगे कोई चांस नहीं दिया जाएगा, ना ही आप कोई क्लेम कर पाएंगे कि हम इस वजह से कोई रीज़न देके कि ऐसा कुछ नहीं होगा, आप लोगों को वहाँ टाइम से मौजूद होना है। ठीक है, अब यहाँ हम बात करेंगे name of provisionally selected candidate for the P M E zero one से लेके 490 तक कैंडिडेट सिलेक्टेड हैं सीरियल के, सीरियल वाइज देख लेंगे जिन कैंडिडेटों का इस लिस्ट में नाम आया तो मेरे चैनल के माध्यम से सभी भाइयों को बहुत बहुत बधाई जिन जिन कैंडिडेटों का इस लिस्ट में नाम आया है। ठीक है, अब देख लेंगे यहाँ पे 490 कैंडिडेट इसमें आ गए हैं और उसके बाद जो कैंडिडेट नंबर में नहीं आ पाए हैं तो वो यहाँ पे अपना, अच्छा एक चीज़ और बताना चाहूँगा यहाँ पे जो कि काफ़ी अच्छा है, इसमें यहाँ पे आपको बता दिया गया है सभी कैंडिडेट के सामने अलग-अलग डेट दी गई है, रिपोर्टिंग डेट दी गई है, उस रिपोर्टिंग डेट को आपको वहाँ रिपोर्टिंग करना है। जैसे कि सीरियल नंबर 1 पर है विक्टर मा-, माहिश, जो कि यहाँ लास्ट ऑप्शन है रिपोर्टिंग टाइम 19 तारीख को इनको रिपोर्ट करना है। ऐसे प्रत्येक लड़के के सामने उनका रिपोर्टिंग टाइम दिया रखा है, तो वो अपना, तो वो अपने हिसाब से अपना रिपोर्टिंग टाइम देख ले। ठीक है, टाइम नहीं सॉरी डेट देख ले, किस रिपोर्टिंग डेट में आपको रिपोर्ट करना है। ठीक है, सभी कैंडिडेट का यहाँ पे टाइम दिया रखा है साइड में, आप जैसा कि देख रहे होंगे। ठीक है, यहाँ पे गौर से देख लें, ये आपका रिपोर्टिंग, ये आपका रिपोर्टिंग डेट है। ठीक है, सभी कैंडिडेट के अलग-अलग हैं यहाँ पे, क्योंकि 25-25 करके वो बुलाए गए हैं। ठीक है, अब यहाँ पे उन लोगों के लिए बात करेंगे जो कैंडिडेट इस लिस्ट में नहीं आ पाए हैं, तो उनके लिए क्या कहना चाहूँगा मैं, उनसे यही कहना चाहूँगा अपने यहाँ पे Marks देख लें कितने Marks हैं और उनकी तैयारी में किस जगह पे चूक हुई है, वो तैयारी कंटिन्यू रखें। और जो भाई यहाँ पे अपनी कंटिन्यू तैयारी करते रहें, क्योंकि वैकेंसी और भी आती हैं और भी ट्रेड की आती हैं। तो और BRO की एक ऐसी जॉब है जो कि आप लोगों को पता है कि ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में आती, काफ़ी अच्छी जॉब है। यहाँ पे देख लीजिए जो यहाँ पे ऑब्टेन किए नंबर, वो नंबर दिखाए गए हैं, जो भी Marks ऑब्टेन किए हैं सभी भाइयों के Marks दिखाए गए हैं, किस भाई ने कितने Marks ऑब्टेन किए, ठीक है। तो सभी भाई अपने Marks देख सकते हैं और आगे तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। जिन भाइयों को आ गया है दोबारा से मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई, और जिन भाइयों का नहीं आया वो उदास बिल्कुल ना हो, वो अपनी तैयारी को कंटिन्यू करते रहें और सिलेक्शन ज़रूर मिल जाएगा। अगर किसी भाई को फिर भी कोई डाउट रहता है किसी डॉक्यूमेंट को लेके तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं, तो वो डॉक्यूमेंट के बारे में भी मैं वीडियो बना सकता हूं। और जो भाई इस लिस्ट को देखना चाहते हैं या किसी डॉक्यूमेंट को लेना चाहते हैं तो वो मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, जो कि TARGET BRO WITH SAINIK के नाम से टेलीग्राम है, ग्रुप है, जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, तो वहाँ पे ये आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा, ओके। और जो भाई पहली बार विजिट कर रहा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली इस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, ओके। जय हिंद भाइयों।